हेलो हेलो दोस्तों, welcome to E education channel. आज हम एक नोटिफिकेशन डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, और इस नोटिफिकेशन में हम देखेंगे कि फॉर्म कैसे फिल करना है। और ये नोटिफिकेशन हर एक लेवल के स्टूडेंट के लिए है, राइट। चाहे वो टेंथ का स्टूडेंट हो, चाहे वो higher experience person like manager level का हो, या साइंटिस्ट लेवल का हो, Engineer लेवल का हो, या बीकॉम लेवल का हो, graduate, normal graduate, degree holder, BTech holder, या फिर आपका बीकॉम होल्डर, बीबीए होल्डर, सब के लिए ये वैकेंसी है इसमें, राइट। अच्छी खासी सैलरी स्ट्रक्चर है। हम देखेंगे कैसे फॉर्म फिल करते हैं इसको। चलिए हम देखते हैं किस डिपार्टमेंट में वैकेंसी निकली हुई है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है। आप ये देखिए, इसमें वैकेंसी निकली हुई है, है ना, Regional Centre for Biotechnology, इसमें वैकेंसी निकली हुई है। मल्टी प्रोफाइल वैकेंसीज हैं for all type of candidate, right. इसमें देखिए डिफरेंट डिफरेंट नेविगेशन है, राइट। ये देखिए डिफरेंट डिफरेंट नेविगेशन है, बट किसी में ये मेंशन नहीं है करियर या रिक्रूटमेंट प्रोसेस। तो ये थोड़ा टफ है कि कहाँ फाइंड आउट करके हम फॉर्म फिल करें। तो हम ये जानेंगे कैसे फॉर्म फिल करना है। तो उससे पहले हम थोड़ा नोटिफिकेशन वेरी क्विकली देख लेते हैं, एंड फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे फॉर्म फॉर्म फिल करते हैं। तो दोस्तों उससे पहले अगर आप ई education चैनल पर नए हो तो ई education चैनल दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकॉन बटन प्रेस कर दीजिए, ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलते रहे, राइट। और आ, अगर वीडियो शेयर कीजिएगा आप तो हमें अच्छा लगेगा, राइट। और लाइक कर दीजिए अगर पसंद आए तो। और आपसे और कुछ चाहिए नहीं होता, because आप आपने यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल सब्सक्राइब किए होंगे, राइट। एक और कीजिएगा तो ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ने वाला, राइट। और आपको इससे जेन्युइन चीज़ें मिलेंगी इस चैनल पे। यहाँ देखिए regional central for biotechnology, right, इसमें वैकेंसी निकली हुई है। इसमें मल्टी प्रोफाइल वैकेंसी है, यहाँ पे दिया हुआ है, देखते हैं। ये देखिए प्रोजेक्ट Manager है, बट इसमें जो है ये बट मैंने शॉर्ट करके बताया हुआ है, एक निकाला हुआ है, इस पर थोड़ा मैंने वर्कआउट किया हुआ है दोस्तों, वो देखते हैं। यहाँ देखिए हमने इस पर निकाला हुआ है, राइट। तो ये देखिए मल्टी स्टाफ टास्किंग के लिए दो वैकेंसी है, अट्ठारह हज़ार सैलरी होगी। सेक्रेटेरिएट, ये जो टोटल नाइनटीन वैकेंसी है ये, तो इसके अलावा भी और वैकेंसीज हैं, जैसे साइंटिस्ट, Engineer और सब के लिए वैकेंसी है, वो भी हम देखेंगे, ठीक है, दूसरे इसी में, राइट। तो ये secretariat assistant one vacancy thirty thousand salary, front officer assistant one vacancy thirty thousand salary, technical assistant IT and support services one vacancy thirty thousand salary, data entry operator three vacancy thirty thousand salary, account assistant three vacancy thirty thousand salary, senior account assistant one vacancy sixty thousand salary, senior liaison assistant one vacancy sixty thousand salary, system analyst one vacancy sixty thousand salary, manager administration and finance one vacancy eighty thousand salary, grant adviser अस्सी हज़ार सैलरी, प्रोजेक्ट ऑफिसर डेढ़ लाख सैलरी, राइट। अब इसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख लेते हैं।
मल्टी स्टाफ टेंथ वाला फॉर्म फिल कर सकता है, सेक्रेटेरिएट एंड ग्रेजुएट लेवल का फॉर्म फिल कर सकता है, front officer graduate level form fill कर सकता है, technical assistant graduate in IT computer science three year experience, software and hardware maintenance, data entry operator graduate degree with diploma in IT computer and three year experience in data entry operator, account assistant BCom BBA three year experience in account uh, and finance in a reputed organization, account assistant BCom BBA CA ICWA degree with five year experience, senior license assistant graduate degree with ten year experience, system analyst M Tech MSc first class चाहिए। उसके बाद Manager एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंस में post graduate degree in finance और एमबीए और professional qualification like CA ICWI, right. उसके बाद यहाँ पे देखिए ग्रांट एडवाइजर के लिए first class post graduate degree in area of science, experience minimum five year, post manager PhD चाहिए प्रोजेक्ट Manager के लिए इन साइंस में, राइट। ये था इसका, है ना। इसके बाद Engineer का है वो भी हम देखेंगे, राइट। एंड then फिर जाके अभी इसमें देखते हैं इसमें एग्जामिनेशन फ़ी कितना है दोस्तों। तो एग्जामिनेशन फ़ी और इसमें दोस्तों एक और चीज़ है इंपॉर्टेंट, इसमें कोई भी एग्जामिनेशन नहीं होना है आपका, राइट। और इसमें सिर्फ इंटरव्यू होगा आपका एंड then फिर जाके आपका डायरेक्ट सिलेक्शन हो जाएगा। तो हम देखते हैं इसमें एग्जामिनेशन फ़ी फर्स्ट देख लेते हैं, इसमें कितना एग्जामिनेशन फ़ी आपको भरना होगा। ये देखिए एग्जामिनेशन फ़ी जो है थाउजेंड रुपीज़ है और S C S T O B C और डिसेबल पर्सन वीमेन के लिए uh, कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है। ओबीसी के लिए, सॉरी ओबीसी के लिए थाउजेंड रुपये भरना पड़ेगा। सिर्फ S C S T P W D और वीमेन के लिए कोई भी एग्जामिनेशन फ़ी नहीं है। Last Date है फॉर्म फिल करने का उनतीस मई, राइट। तो अब देखते हैं इसको कैसे फॉर्म फिल करना है, फिर इसमें इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट भी मैं बताऊंगा कहाँ से भरना है, राइट। तो चलिए अब देखते हैं फॉर्म कैसे फिल करना है। देखिए यहाँ पे जो है, ये देखिए यहाँ पे आ रहा है H R D P M W position, इस पर क्लिक करोगे तो आप कर सकते हो, बट आप नीचे जाओगे अनाउंसमेंट में, यहाँ देखिए एडमिनिस्ट्रेशन HRD पोजीशंस, ठीक है, इसको आप क्लिक कीजिएगा। मैंने बहुत ट्राई किया हुआ है, बहुत फाइंड आउट किया है, तो जो ये मिला, ठीक है। यहाँ से देखिए आप यहाँ कैसे फाइंड आउट करोगे, वन, ये देखिए H R D C one slash twenty twenty H R है ना, ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है, इससे मैच करते हैं कि यही है या नहीं है। तो देखिए यहाँ पे मैच करेगा, ये देखिए H R D C one twenty twenty H R A, तो यही एडवर्टाइजमेंट है, राइट, हम सही जगह पे हैं। और यहाँ से आप क्या करोगे, इसको आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ से यहाँ से एडवर्टाइज एडवर्टाइजमेंट यहाँ से डाउनलोड कर लोगे, है ना, उसको आराम से आप पढ़ सकते हो मोबाइल पे डाउनलोड करके, और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, राइट। जैसे कि यहाँ पे मैंने इसको खोला हुआ है, सॉरी ये दूसरा है, आ, इसको देख लेते हैं अप्लाई पे क्लिक करके, ठीक है। तो अप्लाई करोगे, जो न्यू गाय है, जो न्यू कैंडिडेट है वो रजिस्टर करेंगे, और जो पहले अप्लाई कर चुके हैं उनके लिए यहाँ पे डायरेक्ट लॉगिन करोगे, ईमेल आईडी एंड पासवर्ड डाल के। अदरवाइज न्यू यूजर के लिए यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो यहाँ से आप डाउनलोड, यहाँ से आप फॉर्म फिल कर सकते हो, राइट। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस, है ना, जो इंजीनियरिंग की बात कर रहा था। तो यहाँ देखिए recruitment for technical and administration positions, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो इसमें इंजीनियरिंग के लिए वैकेंसी निकली हुई है और ये फॉर्म आपको 15 मई तक ही भर पाओगे, है ना। यहाँ से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करोगे, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया हुआ है, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। इसमें जो है सेक्शन ऑफिसर है, टेक्निकल असिस्टेंट है, टेक्निकल ऑफिसर है, राइट। उसके बाद यहाँ पे देखिए असिस्टेंट Engineer है, टेक्निकल ऑफिसर है, जिसमें कि इसमें one vacancy, one vacancy, two vacancy, two vacancy and then BTech electrical civil mechanical, electrical civil mechanical ये है। तो यहाँ से आप पंद्रह मई तक आप इसको फॉर्म फिल कर सकते हो। और ये मैंने बताया कहाँ से ये डाउनलोड होगा, ये सारा डिस्क्रिप्शन अच्छे से दिया हुआ है, आप इसको गो थ्रू कीजिए आराम से एंड then form fill कीजिए। आपके पास अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इसमें भी एग्जामिनेशन फ़ी वही है, ये एक्सटेंडेड है, राइट। ये चौदह अप्रैल दिया हुआ है बट ये एक्सटेंडेड है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, राइट। यहाँ से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करोगे, यहाँ से फॉर्म फिल करोगे। तो दोस्तों all the best for your examination, right. आपके पास टाइम है, आप फॉर्म फिल कीजिए और ध्यान रखिएगा कि इसमें कोई भी एग्जाम, रिटन एग्जामिनेशन नहीं है, ओनली आपका इंटरव्यू होगा। इन केस अगर हो सकता है बाद में तो बट मेंशन है यहाँ पे no any written examination, only will take conducted the interview. तो आप फॉर्म फिल कीजिए। All the best for your examination. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए एंड दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए एंड education चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरह के गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो ऑल द बेस्ट दोस्तों for your examination. Thank you for watching this video.